एक्सिस बेंग का एक धासू ओफर है आप एक्सिस बेंग क्रिडिट कार्ड के लिए अपलाई कर सकते हैं बीना कोई एन्वल फीज या जोइनिंग फीज के आप एक्सिस बेंग क्रिडिट कार्ड के लिए अपलाई कर सकते हैं तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं एक्सिस बेंग क्रेडिट काट अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको इस पेज में आना होगा इसका लिंग आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गिया है उसके बाद यहां अपना मुबाइल नमर फिल करेंगे यहां अपना डेट वबर्थ फिल करें इसके बाद आपको इस पेज में रिडारेक कर दिया जाएगा यहां आप अपना इंकम प्रोफाइल चूज कर लेंगे आप सेलेडिट है यहां सेल्फ इंप्लॉई है हम सेल्फ इंप्लॉई हैं तो इसको चूज करेंगे यहां नेट मंथली इंकम चूज कर लेंगे कि आप एक महीने में कितना कमा लेते हैं, वो यहां डाल देंगे, यहां अपना pin code फिल कर देंगे और get started क्योंप्सन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको इस page में redirect करेंगे, आप नीचे आएंगे, यहां के proceed क्योंप्सन पर क्लिक करेंगे, आपको यहां KYC करना होगा, आधार OTP के क्लिक करेंगे उसके बाद आपके आधा रजेस्टर मुबाइल नम्मर पे एक ओटीप सेंड किया जाएगा वह ओटीप यहां फिल करेंगे और सब्मीट के ओप्शन पे क्लिक करेंगे उसके बाद देखिए आपका यहां लिखा हुआ आ गिया है मतलब आपका एक वाइसी सेवें गंटे के लिए वेलिडे और आपको इसके बीच में वीडियो के वाइसी कर लेना है चलिए हम यहां ओके के ओक्षन पर फिलिक कर देंगे उसके बाद आपको यहां कुछ कार्ड्स होगा जिस कार्ड्स के लिए भी आप इलिजिबल है वही का बेनिफिट्स देख सकते हैं 100% cashback within 30 days up to 250 on fuel transaction अगर 250 रुपे का transaction आप तेल भराने में कर देते हैं तो आपको 100% cashback मिलेगा और moving ticket अगर आप book करते हैं इस card से तो आपको 10% का छूट मिल जाएगा उसमें और हर 100 रुपे spend करने पर इसमें 1% का cashback मिलेगा shopping के लिए तो चलिए मुझे यहीं card लेना है तो हम यह get now के option पर click करेंगे उसके बाद यहां से आपको personal details fill करना होगा आप personal details पूरा fill करने के बाद आप यहां नीचे आएंगे यह confirm details के ओपर click कर देंगे उसके बाद आपका यहां आधार card का पूरा address सो करेगा आप इसी address पे card को मंगवाना चाहते हैं तो yes पर रहने देंगे ठीक अगर कोई other address पे मंगवाना चाहते हैं card को तो यहां no tick करेंगे और वहां address fill करेंगे चलिए मुझे EC address पे मंगवाना है तो EC को yes रहने देंगे और confirm address के ओपर click करेंगे उसके बाद आप जहां काम करते हैं उसका पूरा address fill कर देंगे और add के option पे click करेंगे work address add करने के बाद submit के ओपर click करेंगे तो आपका यहां card successfully apply हो जाएगा आपको यहां पे एक reference नमर दे दिया जाएगा आपको तीन से चार दिन के अंदर SMS या mail पे SMS मिल जाएगा यह आप eligible है या नहीं अगर आप eligible हैं तो आपको card send कर दिया जाएगा अगर आप eligible नहीं है तो किसी कारणों से अगर आपका application reject होता है तो उसका भी आपको SMS में भेज दिया जाएगा तो इस तरह से आप access bank credit card के लिए apply कर सकते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा गर पसंद आया है तो लाइक कीजिए कमेंट कीजिए सेर कीजिए और इस तरह की interesting वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए